हलो दोस्तों आपको बहुत बहुत स्वाका avoiding एक बिला में मैं हूँ आपका दोसरे न्डोस टेकिनिकल वल्हेज़स जाँ बिडियो में हम देखने वाले हैं और जानने वाले हैं हाँ डोसी सी मिट एप और जिटिसी मिट एप जो है इन हमस्रें लग स Indeed हम आपको बताने चाहते हैं class join करना चाहते हैं तो इसलिए मैं इसके उपर में आपको वीडियो दिखा रहा हूं अब इसको open और use कर सकते हैं तो दोस्तों इसको use कैसे करते हैं हम आपको बताते हैं जिटसी meet app जो है आपको download कर लेना है play store में available है इसका मैंने link description में दिया है करने बद जब app आप open करेंगे इस तरह से screen आपके सामने आईगी जिसके अंदर में आपको बहुत सारे option याज देखने को नहीं मिलेंगे छुटे छुटे थोड़े option दिये हुए हैं सबसे पहले आपको अगर meeting create करना है तो उपर यहाँ पर सबसे पहले आपको meeting का नाम दे देना है और सीधे सीधे आपको join या create पर आपको click कर देना है जैसी आप करते हैं तो यहाँ पर आप दे सकते हैं आपकी meeting जो है वो start हो चुगी है अब meeting start होने के बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं invite other का option जिसमें आप जब क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको बहुत सारी option दिये जाते हैं जिसमें आप copy to clipboard पर मतलब link copy करके भेज सकते हैं या WhatsApp से भेज सकते हैं WhatsApp में जाएए direct यहाँ पर select कर लीजे लोगों को जितने भी लोग आप यहाँ select करना चाते हैं हलाकि WhatsApp के अंदर में सिर्फ 5 लोग select होते हैं तो आप एक broadcast list बना सकते हैं उसको direct यहाँ पर select कर लीजे और send पर click कर दिए इसके पहले आप लोगों के लिए एक जानकारी दोस्तों फूरे app get more google reviews दोस्तों अगर आप चाते हैं अपने google page का या business page का review जाद से बढ़ाना तो फूरे app को आपको करना होगा download और इसके धूरू आप जाद से जादा आपने reviews बढ़ा सकते हैं और reviews बढ़ेंगे तो बढ़ेंगे आपके ग्रहक और बढ़ेगा आपका business तो भूलि को क्लिक करेगा browser में open होगा होने के बाद में जो है उसको पहले तो एप का link आजाएगा app download करने के बाद में वो जब वो link फिर से click करेगा तो वहाँ पर आपको वो जो है direct open कर पाए जो है open करके उसमें meeting joint हो जाएंगे इसके लावा नीचे आपका option दिए जहां पर आप boys इस अपना name डालके यहाँ पर जो है chat शुरू कर सकते हैं और okay पर click कर दीजे और यहाँ पर अपना जो भी message आप टाइप करना चाहते हैं यहाँ पर लिखते जाए जितने लोग meeting के अंदर में है वो सब देख पाएंगे और वहां से message कर पाएंगे इसके अलावा दूस्तों यहाँ देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर जब आप नीचे दिखेंगे तो select the sound device का option दिया गया है invite संबन का option दिया है जिससे आप invite में चले आएंगे low bandwidth mode पर आप चला सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपका data जादा ना जाए rise your hand पर आप क्लिक करते हैं तो तुझे एक option आ चालू था इसको हमने हटा दिया है हना तो वहां पर आपको और दिया हुआ है अगर आप इस वीडियो की recording start करना चाहते हैं तो start recording का option है और start live stream का option दिया गया है और add meeting password अगर आप password डालना चाहते हैं तो यहाँ से add meeting password में जाए यहाँ पर कोई भी password डाल दीजे तो जब आप password डालना पड़ेगा जो meeting password आप यहाँ पर create करते हैं तो आपको जो है इस तरह से इस एप को यूज करना है meeting बंद करना है तो red button पर क्लिक कर दीजे आपकी meeting जो है close हो जाएगी और सारे लोग जो है वहां से remove हो जाएंगे तो यहाँ पर वीडियो और voice के ऊपर option दिया ह हुआ है जिसमें अगर आपसे voice meeting करना चाहते हैं तो फिर voice पर क्लिक कर दीजे और नहीं तो वीडियो स्विच कर सकते हैं इस तरह से आप स्विच कर सकते हैं